Achievers Academy की तरफ से मैं रवि शर्मा तुम्हारा स्वागत करता हूं बच्चों। सबसे पहले तुम्हें kargilvijaydiwas की शुभकामनाएं। देश में हर वर्ष 26 जुलाई को kargilvijaydiwas मनाया जाता है। ये दिन जुलाई 1999 में कारगिल में पाकिस्तानी सेना के खिलाफ लड़ाई जीतने के लिए अपनी जान की कुर्बानी देने वाले शहीद भारतीय सैनिकों के बलिदान का सम्मान करने और उन्हें याद करने का दिन है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने देश के शहीद वीर सपूतों को श्रद्धांजलि अर्पित की। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खास अंदाज में ट्वीट करते हुए एक खास वीडियो साझा किया। पीएम ने कहा, kargilvijaydiwas मां भारती की आन बान और शान का प्रतीक है। इस अवसर पर मातृभूमि की रक्षा में पराक्रम की पराकाष्ठा करने वाले देश के सभी साहसी सपूतों को मेरा शत शत नमन। जय हिंद। इनके अलावा तीनों सेना प्रमुखों ने भी राष्ट्रीय युद्ध स्मारक पर पुष्पांजलि अर्पित की। आज से ठीक 23 साल पहले पाकिस्तानी सैनिकों और आतंकवादियों ने नियंत्रण रेखा के साथ भारतीय क्षेत्र में बड़े पैमाने पर घुसपैठ शुरू कर दी। जम्मू कश्मीर के कारगिल जिले के पहाड़ी इलाके में पाकिस्तानी सेना के सैकड़ों जवानों और जिहादियों ने हमला बोल दिया। दरअसल पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ सैन्य अभियान की योजना बनाई थी और इस योजना को बनाने वालों में पाक सेना के तत्कालीन प्रमुख परवेज़ मुशर्रफ और तीन अन्य जनरल शामिल थे। कारगिल युद्ध की शुरुआत वैसे तो 3 मई को ही हो गई थी, क्योंकि इसी दिन आतंकियों ने घुसपैठ शुरू कर दी थी। युद्ध की समाप्ति 26 जुलाई को हुई, जब भारतीय सेना ने न केवल पाक सैनिकों के छक्के छुड़ाते हुए उन्हें पीछे धकेल दिया, बल्कि उनके द्वारा कब्जा किए गए सभी क्षेत्रों को अपने अधिकार में ले लिया। इस तरह कुल 85 दिनों तक दोनों देश आमने-सामने रहे। हालांकि भारत पाकिस्तान के बीच असल युद्ध 60 दिनों तक चला, जिसे ऑपरेशन विजय नाम दिया गया। अपनी मातृभूमि की रक्षा करते हुए 500 से अधिक सैनिकों ने अपने प्राणों की आहुति दी। वहीं युद्ध के दौरान 3000 से अधिक पाकिस्तानी सैनिक और आतंकवादियों को ढेर किया गया। बच्चों, इस वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के बीच शेयर करना, और यदि अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। धन्यवाद।